हलो फ्रेंड्स मैं आपका स्वागत है मैं हूँ नीरत प्रजापती आज में बनाने जा रहे हूं पाव भाजी यह इन में क्या-क्या चीजे पड़ती हैं वह मैं आपको बताते हूं यहची मैंने यहाँ पूण दिया है मैंने 1,500 वायगयelly लिया है 500 ग्राम जाओं लिया है और 500 ग्राम नाकी है मैंने यहाँ सबूंदा हो म 드ण दिया हैं यह मैंने दो आलू कट किया है मीडियम साइड के महिन महिन टुकडों में यह देखिए यहां पर मैंने 500 ग्राम टमाटर को महिन महिन टुकडों में कट किया है दालने के लिए दाल सकते हैं लेकिन इस समय गर्मी है तो मैंने कुछ खासी खास सब्सक्री को ईढ़ी है यहां पर यहां पर आट पकट केट लिए है मैं पर बड़ा है अब हम यहां पर मैंने सारी सब्जी नहीं डालना हमें बाद में बताऊंगे आपको यहां पर मैं यह मटर अभी गैस पे चार से पांच मिनट वाइल करने रख दूंगी मैं यह वाइल करके डालूंगी कूकर में नहीं वाइल करूंगी क्यूंकि घुट जाएगी उसमें तो फ्रेंड्स यह देखिए मैंने गैस को अन कर दिया है अब मैं इसमें एक कप पानी आट करूंगी ज्यादा नहीं हमको डालना है सब्जिया भी पानी छोड़ देंगी यहां पर मैंने एक साबुद गांट लेसन के लिए 1.5 इंच अद्रक का टुकड़ा लिया है यहां मैंने 5-6 हरी मिर्च महिन महिन कट की है यह पाव भजी मसाला मैं अभी 4-5 चम्मच एट करूंगी इसमें मैं एक चम्मच हल्दी पाउडर लिया है एक चम्मच दनिया पाउडर लिया है एक चम्मच छोटी गरम मसाला लिया है मैं ज्यादा कॉंटकी में बना रही हूं इसलिए मैं मसाले भी थोड़ा ठीक ठाक ले रही हूं यहां पर मैं स्वादन सार नमक डालूंगी अभी आप आपको बताऊंगे, इस तरीके से, आभ हम लेसं को अधरक इसी में खलर में इस तरह से कूख लेंगे, अब हमारे कुकर में दो सीटी लग चुकी है मैंने क्येस को बंद कर दिया और इसको ठंडा होने के लिए ठख देंगे जड़ गया सनिकल जाया कि तब हम इसको किसी वड़ी परात में निकालेंगे फिर में चाइप पांगे 28th कि छम्तोर मोलें समय तो आञे 25 गर्णी मांडी आज़ें सब्सक्त्र करें जाद हسب्थ जादा वाल शाय करना वराइक में नि habitat attempt करें 3D कि मैंद चाम की शुक्ता नाइक है अब हम इसको इस तरह से कर लेंगे, मैंने भाजी में डालने के लिए ये 500 ग्राम का मखन मंगवाया है, जो अभी मैं कट करके डालूंगी, ये देखिए, मैं इसको मतनी से फेटा जाता है, दही वाई मैं उसे कर रही हूं, आप लोग चाहे, किसी से भी कर सकते हैं, कलर से भी कर सकते हैं, ये देखिए, मैंने इस तरह से मेंस ली है, आप लोग भी ऐसे मेंक हूं, मैंने गैस को ओन कर दिया है, मीडियम फ्लैम पर, अब हम इसमें ऐल डालेंगे, सो फ्रेंट्स, यहां पर देखिए, मैंने गैस को ओन कर दिया, कडाई रख दिया है, मैंने और यहां मैंने एक बड़ा कफ ऑईल डाला है देखिए मस्टड ऑई डाला है मैं वटर बाद में डालूंगी उपर से सो फ्रेंस ऑईल हमारा गरम हो चुका है मैंने मीडियम प्लेम करके जल्दी से गरम कर लिया है अब हम सबसे पहले यह लैसे नद्रग का पेश्ट डालें अब हम इसमें प्याज एक करेंगे अब हम इसमें ट्रमाटर एक करेंगे इसको पांस मिनट लगेंगे प्याज को मैंने यहां पर यह लिये बड़ी करची दाल वाली हम इसी से करेंगे क्योंकि इससे में मैं असाली रहेगी तो फ्रेंट्स देखिए आज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें हरी मिर्च आट कर देंगे अब हम इसमें टमाटर हैट करेंगे अब जो हमने सिंबला मिर्च कटी थी वो है मैं इसमें अभी आदा चमच नमक एड़ कर रहे हूं छोटा चमच है बाकी बाग में करूंगे गैस को हमें मेडियम रखना है तो फ्रेंट्स दो मिनट हो चुका है जो मतर मैंने वाल की थी वो भी इसमें आट कर देंगे इसको हमें दस मिनट तक पकाना है इसको हमें ढग देना है अभी मैंने यहां पर ऐसी प्लेट ली है इस तरह से ढग देंगे सो फ्रेंट्स देखिए सिम्ला मिर्च और मतर हमारी गल चुकी है अब हम इसमें मसाला एड़ करेंगे यह देखिए हल्दी पाउडर गरम मसाला दन्या पाउडर लाल मिर्च पाउडर अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तो फ्रेंट्स दो मिनट मैंने मसाला डाल के इसको अच्छे से पका लिया अब हम इसमें यह जो सब्लिया है वो एड़ कर देंगे अब इसको अच्छे से ऐसे चलाएंगे पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें पाव भाजी जो मसाला लिया था मैं वो आड़ कर रही हूं चार चम्मच अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हमें मीडियम फ्रेंपर इसको दस मिनट पकाना है अब हम इसमें नमक अड़ करेंगे मैंने एक चम्मच पहले नमक डाला था अब मैं एक चम्मच अब डाल रही हूं यह डेर चम्मच आप लोग स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हम इसको ऐसे टुकड़ों में तोड़ लेंगे अब हम इसको एसे टुकड़ों में तोड़ लेंगे अब हम सेखने जा रहे हैं पाओ तबा मैंने रख दिया है मैंने तबा रख दिया है गैस को ओन कर दिया है अब मैंने तबा हमारा गरम हो चुका है अब हम इसमें वटर डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा से नमक डालेंगे इस तरह से एक चुटकी एक चुटकी गरम मसाला एक चुटकी लाल मिच पाउडर एक चुटकी हल्दी पाउडर यह देखिए हमने यहां पे पाउ रख दी है आप इस तरह से भी खा सकते हैं और साधा भी सेक के वटर डालके खा सकते हैं आप घी का भी यूज कर सकते हैं मैं यहां पे वटर का यूज कर रही हूं देसी घी का भी यूज कर सकते हैं मैंने इस तरह से छेद वाला पड़ लिया है दवाने के लिए जिससे पूड़ी उड़ी सेंखे जाती है अब इस तरह को इसको अच्छे से दवा दवा के सेंख लेंगे हमें मीडियम प्रेम पे दो से तीन मिनट लगते हैं इसको सेख नहीं अब हम देसी जी में सेक की दिखा रहे हैं यह मैंने दो चमल देसी जी डाला है अब यहां पर इसको अच्छे से तवा देंगे गैस को स्लो कर देंगे सो फ्रेंट्स ये भी मैंने शेंख लिए अब हम इसको निकाल लेंगे इस तरह से हमें ब्राउन कर लेंगे ये देखिए पाव भाजी हमारी बनके रड़ी है अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दें बाई